दोस्तों SBI के क्विक ऐप को यूज करने के लिए आपको प्ले स्टोर में आना है और यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है SBI Quick app. और कुछ इस तरह से जो है क्या ऐप का इंटरफेस खुलेगा और सिंपली आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा आगे। और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, account service, ATM, debit card service का और मोबाइल रिचार्जिंग का, काफ़ी सारी सर्विसेज यहाँ पर दी गई है। तो इसको जो है आप बिना लॉगिन के भी यूज कर सकते हैं। दो ऑप्शन ऊपर में दिए गया है, विदाउट लॉगिन और लॉगिन। तो इस पर पहले मैं आपको यहाँ पर लॉगिन करके दिखाने वाला हूँ अकाउंट सर्विसेज को। तो जैसे मैं यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन पर आता हूँ तो यहाँ पर अकाउंट सर्विस सर्विसेज पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर जो है यहाँ पर सिक्स मंथ स्टेटमेंट अगर आपको निकालनी है तो आप वो निकाल सकते हैं। तो सिंपली आपको जो है मैं अभी स्टेटमेंट निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर है जो मैं सिंपली अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। फर्स्ट में यहाँ पर मैं अकाउंट नंबर डाला और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है enter any code passcode, four digit का जो है आपको पासकोड यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ जो कोड है आपको सेम कैरेक्टर नहीं डालनी है। जैसे कि आप डबल डबल कोई चीज़, जैसे कि मैं दो बार कोई दो नहीं दबा सकता और या दो बार तीन चार नहीं कर सकता, हमें एक एक करेक्टर चार तरह का लेना है। तो यहाँ पर सिंपली मैंने जो है आप ये भी नहीं डाल सकते कि एक दो तीन चार डाल दिया, तो मैंने यहाँ पर जो है उल्टा डाला है, चार तीन दो एक करके डाला। तो यहाँ पर आपको पासकोड में वही चूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल दिया हूँ और पासकोड में मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं पासकोड यहाँ पर चूज़ कर लिया हूँ और सिंपली आपको जो है यहाँ पर जो है डेट है वो सेलेक्ट कर लेनी है। तो आप यहाँ पर मैंने डेट सेलेक्ट कर ली, पासकोड सेलेक्ट कर लिया और यहाँ जो है हमारे ईमेल पे जो है जो बैंक स्टेटमेंट है वो भेज दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर जो है आ, मैं आपको अब अपना ईमेल चेक करके दिखा देता हूँ कि जो हमारा सिक्स मंथ स्टेटमेंट है वो हमारे ईमेल पे आया है कि नहीं। तो चलिए मैं अपना ईमेल खोल लेता हूँ। तो चलते हैं अपने ईमेल के पास। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है अपना ईमेल खोल लिया हूँ। तो अब देखते हैं हमारा ईमेल आ गया और यहाँ ईमेल पे देखिए हमारा जो है स्टेटमेंट आ गया है आठ जनवरी से लेकर आठ अप्रैल तक का, और कुछ इस तरह से जो है स्टेटमेंट दिखेगा, पीडीएफ में आपके पास आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने सिंपली जो है स्टेटमेंट पर क्लिक किया है और जो हमारा स्टेटमेंट है वो डाउनलोड हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा स्टेटमेंट जो है वो डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पर कुछ इस तरह से जो है आपका स्टेटमेंट खुल के आएगा। तो आप जब जब यूज करेंगे, आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसी तरह से जो है स्टेटमेंट आएगा। तो देखिए मैंने आपको दिखा दिया कि स्टेटमेंट कैसे निकलता है इससे। अब मैं पूरी चीज़ आपको दिखाने के बाद अब चलते हैं वापस से ऐप की ओर। तो यहाँ पर देखिए पूरा का पूरा सिक्स मंथ का स्टेटमेंट निकल चुका है। तो आप देख सकते हैं पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। और वापस से हम आ जाते हैं ऐप की ओर। तो ये जो है ऐप है, यहाँ पर आपको दोबारा से लॉग आउट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप बैक जा पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने लॉग आउट कर दिया और यहाँ पर बैक आया विदाउट लॉगिन सर्विसेज पे। तो विदाउट लॉगिन सर्विसेज पे क्या क्या है यहाँ पर देख सकते हैं, account services, ATM card service, mobile recharging और लोन सर्विस, काफ़ी सारे यहाँ पर आपको जो है सर्विसेज क्विक फास्ट में मिल जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एटीएम डेबिट कार्ड पर आ जाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो है आप अपने एटीएम कार्ड को अगर खो गया है तो उसको आप यहाँ पर ब्लॉक कर सकते हैं, या एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करना है तो आप जनरेट पिन पर क्लिक करके आप एटीएम कार्ड का जो है पिन जनरेट कर सकते हैं। यहीं से आपको एटीएम भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा कुछ यहाँ पर आपको दिया गया है। तो यहाँ पर अब फिर से मैं अब बैक आ जाता हूँ और अगर आपको यहाँ पर मोबाइल रिचार्जिंग करनी है तो आप यहाँ पर मोबाइल रिचार्जिंग का ऑप्शन पर आके यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सारा कुछ यहाँ लिखा गया है, आप कैसे यहाँ पर रिचार्ज कर सकते हैं। तो देख लीजिए काफ़ी सारी सर्विसेज जो है यहाँ पर क्विक फास्ट पे मिल जाती है। यहाँ पर डिजिटल बैंकिंग पे आएंगे तो आपको यूनो लेट और यूनो बिजनेस करके यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, तो आप इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे मैं यूनो लेट पे क्लिक किया हूँ तो देखिए ये जो है यूनो ऐप की तरफ ले जाएगा। तो अगर आप यूनो ऐप लोड करना चाहते हैं तो वहाँ पर डायरेक्टली जा सकते हैं यहीं से रीडायरेक्ट। तो बस काफ़ी।